नमस्कार पॉल्ट्री फार्मर भाईयों मैं हूँ अभिशेक और आप देख रहे हो पॉल्ट्री वाला यूट्यूब चानल नए नए पॉल्ट्री फार्मर जब उनकी पहली बैट डालते हैं तो उन सभी की एक कॉमन शिकायत होती है और वो होती है कमपनी का रेटिमेट फिट खिलाने के बावजूद भी हमारी ब्रोइलर मुर्ग या फिर देशी नसले की कोई भी मुर्गी क्यों न हो उस हिसाफ से अच्छे तरीके से हमारी मुर्गी वजन नहीं बढ़ा थी आज के सूड़ो को स्टॉर्ट से लग manifest गुविशन के फूरा देखेगा आज-को बातने हुआ और बात बता दू आयुर्विदा की बात कर लिए या फिर हमेपैतिक की बात कर लिए एद्रेक के बहुत सारे फाइदे होते हैं और आज के इस वीडियो में अध्रेक पाउडर का किस तरीके से मुर्गियों के फिड मिला कर देने से आपको क्या-क्या फाइदे होते हैं उसकी कितनी मात्रा इस् इस्तिमाल करके अच्छे से अच्छे और जल्दी ग्रोथ का मुनाफ़ा हासिल कीज़ेगा तो सबसे पहले वीडियो के आगे ले जाएंगे पहले पुल्ट्री पीडफ एबुक और हार्डबुक का एक छोटा से इंट्रो हम देख लेते हैं उसके बाद इस वीडियो के हम कैर करते हैं। करके इस बुक को खरीटते हो तो और अगर आप इस बुक को मंगवना चाहते हो तो आपको पचास रूपर एक्स्ट्रा कैस्ट क्लेक्टिंग चार्जिश करना पड़ेगा अधिक जानकारे के लिए या पर इस बुक को खरीद निकले 917611 143 इस वाट्सप नमर पर मेसेज कीज़िए देखे दोस्तों आज की सुटों में हम अधरक के इस्तिमाल करने से क्या क्या हमारे मुर्ग को फाइदे होते हैं इस तरीके से अधरक पौडर का मुर्ग के मिलाने से हमें उसके वजन के बड़ातरी में फाइदा होता है इस पूरा देखेगा सबसे पहले फाइदे के अगर मैं बात बोलता हूं तो सबसे पहले तो मुर्गियों के हाजमे को उसके डाइजेस्ट्व प्रणाली को यह बहुत अच्छे से मजबूत कर देता है साथ डाइजेस्ट्व प्रणाली से जूड़े हुए जितने भी अंग होते जिसके लिवर, प्रवेंटटिकूलस, घिजर और आते उनके को यह इंप्रूव कर देता है और जब कभी मुर्गयों केchine इंप्रोव होते है तो एंडेर की उनकी मेटीम की प्रक्रिया भी इंप्रोव होती है जिसके वज़से मुर्ग का वजन बहुत ज्यादा से बढ़ता है इसी के वज़े से मैं आपको करता हूँ कि आप अपने देशी मुर्गयों के फिड में अध्रक पाउर का इस्तेमाल जरूर कीजेगा दूसरे फैदिक अगर मैं बात बोलता हूँ दोस्तों बीमारी के दोर में जब कभी आपकी मुर्गयों की इमिन पाउर कम हो का जो वजन होता है वो रिवस आ जाता है या फिर कम हो जाता है और फीड में उस अध्रक पाउडर का इस्तेमाल करने से भी आपको बेहतरिन से बेहतरिन मिलते हैं इसरे फायदी के अगर मैं बात बोलता हूँ तो फीड इंटेक बढ़ाने के साथ मुर्गयों के बॉड़ी मुर्गी के खाने के नली से शुरू होकर आगे प्रोविंटुकुलस गिजर्ट शोती आत बढ़ी आत इनमें सुधार के साथ साथ इनमें अगर किसी प्रकार का बैक्रियर इंफेक्शन है उसे भी दूर करने के लिए एक प्रकार से कुद्रती दवा की तरह काम करता है और जब कभी भी हमारी मुर्गियों के शरी से बैक्रियर इंफेक्शन दूर हो जाता है तो हंड्र आन वन प्रेस्ट आपकी मुर्गया जल्दी से जल्दी वजन कम दिनों में कम खाना खाकर बढ़ाएगी ही पाच्वेफाइदी के अगर में बात बोलता हूँ तो मुर्गयों अच्छे होने के वज़े से आपकी मुर्गी जल्दी से जल्दी कम दिनों में कम खाके वजन बढ़ाएगी जरूर अगर आपको एक व्यूद्ध तरीके से नहीं हो रही है तो फिर यह आपको उसमें भी पजूट रिजस्ट देखाई देता है इसले में सेट करता हूँ कि जिसके ग्रोथ की बात आओ या फिर एडर्स मुर्गी की ग्रोथ की बात आएं दोनों भी कंडिशन में आपको अगेदर का पाउडर जो उसकी होती है ठीके पैरेंस टॉक के जो क्रॉसिंग करने के एबिलिटी होते उसको बढ़ा देता है अगर मैं बात बोलता हूँ दोस उनके इम्यम्यन पक बढ़ाने में सहायक होता है जब मुर्गों की इम्यम्यन पक्रätक में मुर्ग ये इंप्रूव होता है नवे बेनिफिट के अगर मैं बात बोलता हो तो मुर्गियों के भूख को बढ़ाने के लिए आप जो लिवर टॉनिक का इस्तेमाल करते हों वही काम ये कम किमत के साथ अध्रग पौडर कर रहा होता है मतलए के अल्टरनेट्व शुद्ध देशिन उसके के साब अध्रग पावड फौनिक का काम करता है अध्रग लिवर टॉनिक घार करता है तो मुर्ग मड़ियोंकी प्रक्रियों में इंप्रूब होने के वाजे से आपकी मुर्गी च्टवे सात्वे दिन से मिलना शुरू हो जाते हैं क्योंकि यह मेटाबलोजम के प्रक्रिया को बहुत जड़ा इंप्रूव कर देता है इसलिए कम से कम फीड में मेटाबलोजम प्रक्रिया के द्वारा उसकी डाजिस्ट्यू प्रनाली सुदर जाती है और एनर्जी का कनोज बढ़ जाता है जिसके वज़े से कम से कम फिड़ों में आपकी मुर्गी ज्यादा वजन भी देती है और कम से कम फिड़ में आपको आपकी लेंग मुर्गया ज्यादा अंडा भी देती है तो इतने सारे फाइदे दोस्तों एक अध्रक पौडर का आपको मुर्गयों के फि चार दिन कड़ी धूप में आपको सुखा लेना होता है उसके बाद उस सुखे हुए अधरक को grinder में mix करके उसका powder बना लेना होता है और इस बनाय हुए powder को हफ्ते में कोई भी एक दिन मुर्गयों के दोपेर के 8 घंटे के फिड में आपको मिला कर देना होता है और किती मात्रा मिला कर देना होते है ह हटे चंग में कोई भी एक दिन कंटिन्यूसली आप की सकती हो हफ्ते में कोई भी एक दिन कोई आग्ले हप्तबरी को द्結果 trên लेकर पांच बज़े तक का जो प्опас दिते हो उस समय में यह व्यक्षक पर एक चमच पर वन केजी फिड में आपको मिला कर देना होता है मैं गारेंटी लिता हूँ दोस्तों आपको बेतरी से बेतरी और ज्यादे से ज्यादा वजन आपको आपके मुर्गों से हासील होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो दिल से इसको लाइक पर ने कुड़े में तबते के लिए धन्यवाद